तो चलिए जानते हैं खबर को विस्तार से। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने क्या अपडेट में जारी किया है, चलिए जान लेते हैं पूरी अपडेट। बिहार सरकार ने लॉकडाउन के चौथे चरण को 8 जून तक बढ़ाने का फैसला किया है। सीएम नीतीश कुमार ने इसकी घोषणा की है। कहा है कि इस बार के लॉकडाउन में व्यापार के लिए अतिरिक्त छूट दी जा रही है। सभी लोग मास्क पहने और सामाजिक दूरी का पालन करें। अपने मंत्रियों और अधिकारियों के साथ वर्चुअल बैठक के दौरान मुख्यमंत्री ने यह फैसला लिया है। चलिए जानते हैं कौन से फैसले लिए हैं और किन किन दुकानों को किस प्रकार से छूट दी गई है, पूरी अपडेट जान लेते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फटाफट खबरें बिहार से संबंधित सबसे पहले मेरे चैनल पर पाने के लिए। मिलेगी कई तरह की छूट। फिलहाल सूबे में जरूर जरूरी सामान की दुकानों के खुलने का समय शहरी इलाकों में सुबह छः बजे से दस बजे और ग्रामीण इलाकों में सुबह आठ बजे से बारह बजे तक है। इन दुकानों के खुलने की समय सीमा बढ़ाई जा सकती है। सरकार ने जरूरी सामान के अलावा कृषि सामग्री की दुकानों को भी को सभी दिन सभी दिन और हार्डवेयर दुकानों को सप्ताह में तीन दिन खोलने की अनुमति दे रखी है। एक जून के बाद कपड़े और कुछ दूसरी दुकानों को भी खोलने की इजाज़त दिए जाने की संभावना है। इसके अलावा निजी और सरकारी कार्यालयों में कर्मचारियों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। सार्वजनिक कार्यक्रमों में भी संख्या को लेकर फैसला आज किया जाएगा। कई मंत्रियों की एक राय। सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में आज क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप मंत्रियों और अधिकारियों की अलग अलग बैठक हुई है। सीएम ने अपने मंत्रियों के साथ लॉकडाउन को लेकर चर्चा की। हालांकि लगभग सभी मंत्री भी इस बात पर सहमत हैं कि कोरोना का खतरा पूरी तरह से टला है टला नहीं है। ऐसे में लॉकडाउन को आगे बढ़ाने पर सहमति दी गई है। जी हां, बहुत बड़ी अपडेट बिहार राज्य से संबंधित 8 जून तक लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है। बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी ने यह घोषणा की है कि सभी दुकानों को छूट दी जाएगी। एक समय अवधि के अनुसार आपको दुकान खोलने का अनुमति दिया जाएगा। सभी दुकान खुलेंगी सप्ताह में तीन तीन दिन, समय अलग अलग रहेगा। इसके इससे संबंधित जो गाइडलाइंस जारी होने वाली है तुरंत अपडेट आएगा, आपको मेरे चैनल पर तुरंत देखने को ही मिलेगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही फटाफट खबरें पाने के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद। देखते रहिए मेरा YouTube channel online JK classes.